आज का प्रश्न हिमाचल प्रदेश से आया है। पूछने वाला नवयुवक है पवन कुमार। तो पवन का प्रश्न हम उसी के शब्दों में सुनते हैं।
हेलो गुरुजी, सबसे पहले आपको मेरी तरफ से राम राम। मेरा नाम पवन कुमार है, मैं हिमाचल प्रदेश से हूँ और आज मैं अपनी तरफ से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, जो मेरी तरफ से प्रश्न है, जो सबके यूथ के हित के लिए होगा ये प्रश्न कि मैं चार साल से, चार पाँच साल से हनुमान जी की भक्ति कर रहा हूँ और मैंने भक्ति के दौरान कई बार परमात्मा से यही बोला है उनसे कि मेरी एक जो है, मेरे में एक सबसे बड़ा अवगुण है जो मेरी हर चीज़ को, मेरी डेवलपमेंट को, मेरी ग्रोथ को रोकता है, वो है कि मैं फ़ोन पे ज़्यादा से ज़्यादा कई बार मतलब पोर्न वीडियोस देखता हूँ, अश्लील पिक्चरें देखता हूँ, जो जो आजकल यूथ सारा देखता है। तो मेरा ये प्रश्न है कि मैं अपनी इस आदत को कैसे छुड़वाऊँ। मैंने परमात्मा से भी, भगवान से भी कई बार बोला है कि मेरी ये आदत छूट जाए, मेरा मेरा मन नहीं करता ये सब देखने को, परंतु पता नहीं कोई ऐसी कौन सी चीज़ है मैं मुझे खींचती है इसकी तरफ, मैं वो देखता हूँ और फिर इसको देखने के बाद मुझे रिग्रेट फील होता है कि मुझे यार भक्ति करनी चाहिए और मैं ये चीज़ क्या देख रहा हूँ। तो मेरा यही प्रश्न है कि आप मुझे ये बताओ कि ये मैं जो चार पाँच साल से संघर्ष कर रहा हूँ इस आदत को छोड़ने की और एडिक्शन को क्विट करने की, इस आदत को मैं कैसे छोड़ सकूँ। गुरुजी मेरा मार्गदर्शन करें। आपको मेरा सत सत प्रणाम।
आप सभी ने पवन का प्रश्न सुना। उसका कहना है कि एक तरफ भक्ति उसे खींच रही है और दूसरी ओर उसे पॉर्न वीडियो देखने की भी लत लग गई है। वह इन दोनों के बीच क्या करे? तो सबसे पहले तो मैं पवन से यह कहूँगा कि तुम जानते ही नहीं तुम हो क्या। अर्थात तुम्हें ना मैं चांदी कहूँगा ना मैं सोना कहूँगा, तुमको मैं हीरा कहूँगा। वास्तव में तुम हीरे हो। हीरे का एक हिस्सा बिल्कुल साफ है और दूसरे हिस्से पर सिर्फ थोड़ी धूल चढ़ गई है। ध्यान से समझना मेरी बात को। मैंने तुमको हीरा कहा है।
सोने का एक छोटा सा टुकड़ा, चने बराबर टुकड़ा अगर पचास हजार का है तो उतना ही चना बराबर हीरा पचास करोड़ का भी हो सकता है। हीरा इतना मूल्यवान होता है। तो मैंने तुम्हें हीरा यूं ही नहीं कह दिया है, एक विशेष कारण से कहा है। तुमने जो प्रश्न पूछा है ये बहुत ही ईमानदार, साहसी और सार्थक प्रश्न है। प्रश्न पूछने की ऐसी ईमानदारी कोई नहीं दिखा सकता। तुमने सबसे पहले यह प्रश्न मेरे आध्यात्मिक उपन्यासों के प्रकाशक को भेजा था। तो प्रकाशक ने मुझसे कहा, मेरे पास ऐसा प्रश्न आया है कि आपसे पूछा जाए। तो मैंने प्रकाशक से कहा कि जिसने भी प्रश्न पूछा है उससे कहो कि वह मेरे नंबर पर इसका वीडियो भेज दे बनाकर। और मैं जानता था कि तुम वीडियो नहीं भेजोगे, ऐसा मुझे लग रहा था, क्योंकि कौन इस तरह से अपना वीडियो बनाकर भेजेगा। वह क्या सोचेगा कि आसपास के मेरे लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, ये जो डर है समाज का। तो तुमने जो प्रश्न पूछा है और अपना वीडियो बनाकर प्रश्न पूछा, ये बड़े से बड़ा साहसिक और ईमानदार काम है। ये बिल्कुल वैसा काम है जैसे कि चर्च में जाकर वो कन्फेशन करते हैं, पादरी को बताते हैं कि मेरा ये अवगुण है, मेरा ये दोष है। भगवान के आगे अपने दोषों को खोल कर रख देते हैं। तो तुमने अपनी जो कमी है एक, जिसे तुम जग जाहिर कर चुके हो, और मैं बताऊं कि लोग कैसी कैसी कमियों को बताने में डरते हैं। किसी ने मेरे से कहा कि मैं मंगलवार को व्रत नहीं रख सकता तो क्या पाप लगेगा? तो मैंने उससे कहा कि तुम अपना वीडियो बनाकर भेजो। तो उसका उत्तर आया कि नहीं नहीं, मैं इसका वीडियो नहीं बनाकर भेज सकता, मेरे आसपास के लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में। उस बात को लेकर आदमी इतना चिंतित है कि लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में कि मैं मंगलवार का व्रत नहीं रखना चाहता। और तुम, तुमने तो बहुत बड़ा साहसिक काम किया है कि इतना ईमानदार प्रश्न तुमने उठाया, सच्चा प्रश्न। तो ये जो इतना मैं बोला हूं तुम्हारी प्रशंसा में, ये यूं ही नहीं बोल दिया। जो भी इस समय इस कार्यक्रम को देख रहे हैं वे स्वयं महसूस कर रहे होंगे इस बात को कि वे भी इतना साहसपूर्ण प्रश्न अपने बाबत नहीं पूछ सकते, अपनी कमियों को सीधे सीधे नहीं कह सकते। कोई भी नहीं, कोई आदमी ये नहीं कह सकता वीडियो कॉल करके मुझे या वीडियो मैसेज के माध्यम से कि मैं रिश्वत लेता हूं लोगों को सताकर, तो बताओ मैं क्या करूं। वो अपना वीडियो बनाएगा ही नहीं इस तरह का, बिल्कुल नहीं बनाएगा। या कोई कहे कि मैं चोरी करता हूं, बताइए मैं क्या करूं।
और तुमने एकदम अपने भीतर का सच्चा प्रश्न उठाकर रखा और यह प्रश्न तुम्हारे प्राणों का प्रश्न है, इसलिए इसका उत्तर भी अब बड़े ध्यान से सुनना। एक ओर तुम्हारी तरफ हनुमान जी की भक्ति है और दूसरी तरफ इस प्रकार के वीडियो हैं जो अश्लील वीडियो हैं। अब ये समझो कि ऐसा क्यों हो रहा है कि तुम भक्ति के द्वार पर लगभग पहुंच चुके हो पास में, तो अब तुम्हारा मन भटकाने के लिए, तुम्हें उस भक्ति मार्ग से डिगाने के लिए अब माया अपना खेल खेल रही है, सीधा सीधा खेल। और तुम पर राम की कृपा है तो इसलिए तुम अपने उस अवगुण को देख भी पा रहे हो, समझ भी पा रहे हो, तुम ये महसूस भी कर रहे हो कि हाँ मैं बीमार हूं, इस बात को समझ लेना कि मैं बीमार हूं, तो आधी बीमारी तो वहीं कट जाती है। और इसे साधना मार्ग में साक्षी भाव कहते हैं, जो तुम्हें मालूम नहीं होगा, जो तुम्हें स्वयं सध रहा है कि तुम देख भी रहे हो कि मैं ये कर रहा हूं, मुझसे हो भी रहा है और मुझे नहीं भी करना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं कर रहा हूं। तो ये साक्षी भाव की एक कहीं झलक तुमको दिखाई दे रही है उस साधना के। तो अब क्या है कि तुम हनुमान जी के प्यारे ना बन जाओ, इसलिए देवराज इंद्र तुम्हारे पास अप्सराएं भेज रहे हैं। अब प्राचीन काल तो रहा नहीं, इंद्र ने भी अपने को अपडेट कर लिया है, तो इंटरनेट के थ्रू देवराज इंद्र स्वर्ग से अप्सराएं भेजते हैं और तुम उन अप्सराओं में उलझते जा रहे हो। समझो इसे। पहली बात कि भक्ति मार्ग से तुमको डिगाने का प्रयास हो रहा है। अब असल सवाल कि तुम इससे बचना चाहते हो तो बचा कैसे जाए? बहुत ही साधारण सी बात है, एक उदाहरण के माध्यम से बताता हूं। फकीर बुल्ले शाह का तुमने नाम सुना होगा। बुल्ले शाह बहुत अच्छे घराने से थे और जब वे भक्ति मार्ग पर आए तो उनका मन खिंचने लगा विषय वासनाओं की तरफ। वे अपने गुरु के पास जाते हैं। उनके गुरु उस समय खेत में कुछ पौध लगा रहे थे, प्याज की पौध लगा रहे थे। बुल्ले शाह वहां पहुंचते हैं और अपने गुरु से कहते हैं कि मेरा मन दोनों तरफ भागता है, परमात्मा की तरफ भी और विषय वासनाओं की तरफ भी।
मेरा मन मुझे वासना की तरफ ज्यादा खींचता है, मैं क्या करूं? आप मुझे कोई उपाय बताइए, किस प्रकार से मैं अपने इस मन को वासना की तरफ जाने से रोकूं? बुल्ले शाह उसे कहते हैं, बस इतनी सी बात है, तू अपने मन को समझाना चाहता है ना? बुल्ले शाह कहते हैं, हाँ, मैं अपने मन को समझाना चाहता हूं। तो बुल्ले शाह के गुरु जो पौध लगा रहे होते हैं खेत में, एक जगह उन्होंने एक पौध को लगा दिया होता है, पौधे को छोटा सा, वो उसे वहां से उखाड़ते हैं और उखाड़ के उसे यहां लगा देते हैं दूसरी जगह। उसके सामने कहते हैं, बुल्ले शाह देख मैं क्या कर रहा हूं, यहां से उखाड़ा यहां लगा दिया। और फिर उसे कहते हैं, बुल्लिया मन दा की समझाउणा ने, इत्थे पुटना ते उत्थे लाउणा ने। कहते हैं मन बुल्ले शाह इस पौधे के समान है, मन दा की समझाउणा ने, इस मन को भला क्या समझाना, समझाने की जरूरत ही नहीं है। इत्थे पुटना, यहां से उखाड़ना है, इत्थे लाउणा ने, इधर लगा देना है। यानी एक पौधे को यहां से उखाड़ो और दूसरी जगह लगा दो, तो वहां जड़ पकड़ लेगा और वो बड़ा होता जाएगा, वृक्ष बन जाएगा। तो कहते हैं बुल्ले शाह मन का क्या है, मन तो एक पौधा है, एक बूटा है, इसे वहां से उखाड़ वासनाओं से और भक्ति की जमीन पर बो दे, और फिर देख ये जहां तू इसे बोएगा ये वहीं फलता फूलता रहेगा। तो मन, मन को, मन के इस बूटे को तुम कहां बो रहे हो? कुछ नहीं करना, वहां से उखाड़ दो, उखाड़ के इधर लगा दो, हनुमान जी की जो जमीन है वहां पर, उस जमीन पर इस अपने मन, मन रूपी पौधे को वहां लगा दो, तो तुम्हारा मन का पौधा वहीं लहलाएगा, उधर वो जाएगा ही नहीं, क्योंकि जाएगा कैसे, जड़े तो वो वहां पकड़ गया है। तो दोनों जगह उसे जड़ पकड़ने मत दो, क्योंकि उसका विकास नहीं होगा, वो पनपेगा ही नहीं। ये करना है और मन को समझना है। मन के लिए देखो मीराबाई ने कहा है, यो मेरो मन बड़ो हरामी जो मदमातो हाथी। ये मैं अनेक अनेक बार इसका उल्लेख कर चुका हूं। मीराबाई कह रही हैं कि यो मेरो मन बड़ो हरामी, मेरा ये मन बड़ा हरामी है। यही शब्द हैं, ये हरामी शब्द मैं अपनी तरफ से नहीं लगा रहा, ये मीराबाई ने लिखा है। यो मेरो मन बड़ो हरामी, किस तरह की हरामी पंक्ति दिखाता है, ये हरामजदगी दिखाता है कि परमात्मा ने इसे भेजा तो यहाँ अपना काम करने के लिए था, अपना नाम लेने के लिए, मुक्ति लेने के लिए।
अपना विकास करने के लिए, लेकिन ये वासनाओं की तरफ दौड़ रहा है। तो यो मेरो मन बड़ो हरामी, जो मदमातो हाथी, जैसे कि कोई पागल हाथी हो। पागल हाथी जहां से जाएगा और विनाश करता जाएगा, तोड़ता फोड़ता जाएगा, और यही मेरा मन करता है। तुम्हारा मन क्या कर रहा है कि हनुमान जी की जो तुम्हारे भीतर भक्ति है, उस भक्ति को ये तोड़ना चाहता है, उस भक्ति के मंदिर को ये नष्ट करना चाहता है, ये मदमाता हाथी। मीरा कह रही है यो मेरो मन बड़ो हरामी। तो अब इसको संभाला कैसे जाए? तो मीरा कहती है कि गुरु जो है वो इसके ऊपर अंकुश लगाता है बार बार। अंकुश छोटा सा होता है लेकिन हाथी को काबू कर लेता है। तो तुम्हें अपने विवेक का अंकुश इन पर लगाना पड़ेगा, क्योंकि तुम ही इस हाथी को काबू कर सकते हो, दूसरा नहीं कर सकता। दूसरा तुम्हें अंकुश दे सकता है। अंकुश मैंने दे दिया तुमको, इस्तेमाल तुमको करना है। अंकुश बता दिया, बुल्ले शाह के गुरु ने बुल्ले शाह को वो अंकुश दिया था कि मन के इस पौधे को यहां से उखाड़ और वहां लगा दे। संकल्प तुम्हें लेना होगा। अपने मन को हनुमान के श्री चरणों में पूर्ण रूपेण अर्पित करना होगा। मन तुम्हें खींच रहा है तो वहां उसके उस खींचने को देखो कि अगर तुम्हें वो दूसरे रास्ते पर ले जा रहा है, भटकाने वाले रास्ते पर, तब मालिक तुम बनो। तुम कहो नहीं जाना, और जब तुम आदेश करोगे नहीं जाना तो वो नहीं जाएगा, क्योंकि लेकर उसे तुम ही जाते हो। ये गणित अभी तुम नहीं समझ रहे। मन तुम्हें खींचता है और तुम खिंच जाते हो उसकी तरफ से। इसे ऐसा ही समझो कि जैसे कबड्डी का खेल होता है, तुम हनुमान जी के पाले में जाना चाहते हो, लेकिन ये बाकी सब विषय वासनाएं बाकी खिलाड़ी बन के तुमको पकड़ लिए हैं कसकर, और तुम्हें खींचना चाहते हैं कि तुम उस रेखा को ना छू दो जिस पर हनुमान लिखा है, या भक्ति लिखा है, या अध्यात्म लिखा है। तो ये सारे जो मन के पसारे हैं, ये दूसरी टीम के लोग हैं जो तुम्हें हरा देना चाहते हैं। कबड्डी की ये दूसरी टीम है। अब निर्भर तुम्हारी इच्छा शक्ति पर करता है। कुछ नहीं करना, अपनी इच्छा शक्ति को बढ़ाना है और अपने मन रूपी पौधे को भक्ति रूपी भूमि पर लगाना है।
लगा दो, जड़ पकड़ जाएगा, फिर चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। ऐसा ना हो कि ये उसी वासना रूपी भूमि पर अपनी जड़ पकड़ जाए। देर मत करो, समय नहीं है। समय रहते इस पौधे को वहाँ से उखाड़ कर दूसरी जगह रोप दो और तुम देखोगे थोड़े ही दिनों में, थोड़े ही दिनों में ये जो माया का कोहरा है, ये सब कोहरा हट जाएगा। अभी कोहरा छाया हुआ है। तुम्हारा जो ये मन रूपी हीरा है, ये जो दो तरफ भटक रहा है, एक तरफ धूल है, तुम्हें सिर्फ ये धूल धमास झाड़नी है और कुछ नहीं करना। तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा हो और तुम बिल्कुल मंजिल के अब करीब हो, क्योंकि तुम इस बात को समझ पा रहे हो। इसलिए अपनी उस मंजिल पर अपनी निगाह रखो। राम के द्वार पर, राम के मंदिर पर, राम की उस परम पावन मूर्ति पर, मुख मुद्रा पर, उन पर अपना ध्यान टिकाओ। राम के श्री चरणों में स्वयं को समर्पित कर दो। तब देखना कि ये कोई भी चीज़ें तुम्हें छू नहीं पाएंगी, फिर इनसे तुम पार हो जाओगे। एक बार जब तुम उस रेखा को छू लोगे जो इस कबड्डी के खेल में है, तो फिर ये माया के सब खिलाड़ी तुम्हें छोड़ देंगे। वो तब तक खींचते हैं, तब तक पकड़े रहते हैं जब तक तुम उस रेखा को नहीं छू लेते। जैसे ही तुमने उस रेखा को छू लिया, तुम विजयी घोषित हुए और वो जो तुम्हें खींचने वाले सारे खिलाड़ी हैं सब खुद ब खुद हट जाते हैं, उठ जाते हैं। अब तुम्हें भी उठना है, तुम्हारी बारी है। बहुत देर हो गई भूमि पर पड़े पड़े, अब उठ जाओ।